बॉली उड में कोई ना कोई धमाल होता ही रहता है। कहीं कोई खबर सामने आती है तो कहीं बॉली उड में कुछ ऐसा हो जाता है जिसकी उमीद किसी ने भी नहीं की होती। चलिए समय के पहिए को थोड़ा पीछे लिए चलते हैं आप सभी को याद होगा कि शुशान्थ सिंग राजपूत का निधन 14 जुद 2020 को हुआ था 34 साल की उम्र में शुशान्थ ने इस दुनिया को अलजिदा कह दिया था शुशान्थ अपने मुंबई में मौजूद फ्लैट में वृत पाई गए थे हाला कि उनकी मौद काफी सुर्ख्यों में भी रही थी शुशान्थ की मौद का केस लंबा चला कई एजन्सियों ने इसके जाच की लेकिन अभी तक कोई निश्कर्ष नहीं निकला है शुशान्थ की मौद की वज़ा का अभी तक खुलासा नहीं हो पाया है लेकिन अब फिर से शुशान्थ की मौद में नया मौद दिखाई देने लगा है जिसमें कॉमेडियन भारती सिंग और उनके पती हर्ष भी शामिल बताये जा रहे है दरसल शुशान्थ से जुड़ा हुआ मामला ड्रक्स तक पहुँचा था जिसके बाद अब इस मामले में ताजा अपडेट ये सामने आई है कि NCB ने इन दोनों के खिलाफ चार्जशीट दायर कर दी है और जल्द दोनों के खिलाफ कोट में मामला शुरू हो जाएगा यहां बता दें कि फिलहाल ये दोनों जमानत पर बाहर ही है बता दें कि भारती और हर्ष लिंबाचिया अब 6 महीने के बच्चे लक्ष के माता पिता है उन्हें NCB ने नमंबर 2020 में उपनगर अंधेरी में उनके घर से गांजा जब्त करने के बाद गिरफतार किया था NCB ने च्छापी मारी कर उनके घर से 86.5 ग्राम गांजा बरामत किया था फिलहाल दोनों जमानत पर बाहर है जानकारी के अनुसार मनुरंजन उदियोग में कर्थित नशीली दवाओं के इस्तिबाल की जाज के तहट तलाशी ली गई थी भारती और हर्ष कई रियाल्टी शोज को होस्ट कर चुके हैं भारती और हर्ष दोनों पहले एक अन्ने शो उनर बास देश की शान में होस्ट थे उन्होंने इस साल की शुरुवात में अपने खुद के कॉमेडी गेम शो खत्रा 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 का तीसरा सीजन भी लॉंच किया है और वहीं अगर इनकी दैनिक जीवन की बात करें तो भारती और हर्ष नियमित रूप से अपने दैनिक जीवन के मद्दे नजर वीडियो इंस्टाग्राम और अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट करते रहते हैं कई वीडियो में उनके बेटे लक्षी को भी दिखाया गया है जिसका नाम गोला रखा गया है अब देखना ये होगा कि आने वाले समय में शुशांत की मौत में क्या खुलासा हो पाता है और शुशांत बॉलिवड में कई सूपर हिट फिल्में भी दे चुके हैं जैसे कि सब भी लोग उन्हें प्यार करते हैं उनको आज भी करोडो फेंस बहुत प्यार करते हैं और उन्हें मिस भी करते हैं